जय श्री राधे गुरुदेव। मेरा ये सवाल है गुरुदेव, बच्चे तो आपसे दीक्षित नहीं हैं लेकिन आपको मानते बहुत हैं गुरुदेव। वो पूजा पद्धति करना चाहते हैं लेकिन फिर वो मन नहीं लगता उनका, तो वो कैसे आपके इसमें भक्ति में बढ़े? पढ़ाई को लेके भी वो बहुत टेंशन में रहते हैं, तो इसके लिए वो बच्चे हमारे क्या करें, हमारे या फिर समाज के सारे बच्चों के लिए हमारे।
मानते हैं, यानी मुझे मानते हैं, पर वो दीक्षित नहीं हो पा रहे हैं, पढ़ाई में चित्त नहीं लग पा रहा है। तो उसमें जैसे यह है कि उनकी जो श्रद्धा है, भाव है, या जो मानवीय धर्म है, हिंदुत्व है, वो तो है उनके अंदर, पर उनको नॉलेज कम कम पड़ रहा है। आप माता पिता दोनों हमारे शिष्य हैं, हो सकता है आप उनको अग्रसर नहीं कर पा रहे हैं, एक्टिव नहीं कर पा रहे हैं दीक्षा के लिए, या उनको संतोष नहीं दे पा रहे हैं गुरु के प्रति, कुछ कम पड़ रहा है। तो उसके लिए ऐसा करना चाहिए कि हमारी जो परंपरा है, साहित्य है, हमारा जो वैदिक धर्म का जो नियोजन है जीवन का, तो हमारे यहाँ पहले से ही विद्या के लिए गुरु की शरण में जाने का विधान है। हमारे यहाँ पहले से ही पाँच से सात साल की उम्र में गुरु बना करके शिक्षा लेने का विधान है, पर आज वो समय नहीं है। आज पाश्चात्य संस्कृति का विधान आ चुका है, पढ़ाई वो आ चुकी है, सब लोग इंजीनियर, डॉक्टर इस तरह की पढ़ाई करते हैं, मैकेनिकल बनते हैं लोग। तो उसके लिए बच्चों को जो पढ़ाई में चित्त नहीं लग रहा है, उसके लिए बच्चों को चाहिए कि वो अवश्य गुरु मंत्र लें, यानी कि अवश्य वो विवेक को जागृत करें। विवेकहीन हो जाते हैं या विवेक कम हो जाता है, ऐसी स्थिति में भी पढ़ाई में चित्त कम लगता है या पढ़ा हुआ याद नहीं रहता है, तो उसके लिए मेडिटेशन करना बहुत आवश्यक है। क्योंकि बच्चे जब पढ़ते हैं तो बहुत परेशान हो जाते हैं अंदर से, कभी-कभी डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, हाइपरटेंशन में आ जाते हैं। उसकी वजह से जो शिक्षा है, पढ़ाई है, वो याद नहीं रहती है, वो ब्लास्ट होती रहती है, नष्ट होती रहती है। तो उसके लिए गुरुओं के पास में इतने फार्मूले होते हैं साइंस के, वेदों के, मंत्रों के, जिनके माध्यम से हम अपने आप को सेटल कर सकते हैं, मेंटलिटी सेटल कर सकते हैं, चित्त को सेटल कर सकते हैं, मन को सेटल कर सकते हैं। तो वो तब होगा तभी जब यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारणा आदि का प्रयोग करने से युवा बच्चा जो होता है वो साधक बनता है, और जो साधक बन जाता है उसको अल्प मेहनत में अधिक फल प्राप्त होता है। तो आपके बच्चे पढ़ाई तो पढ़ रहे हैं, पर साथ में ये भौतिक संसार का भी रस उनमें समाया हुआ है, ये दुनियादारी का, तो सारा समय उनका इसमें उसमें चला जाएगा, तो पढ़ाई के लिए समय कम बचेगा, और जो समय बचेगा पढ़ाई का उसमें जो पढ़ेंगे उसमें बीच में वो बातें आएंगी, आज दोस्त के बर्थडे में गए, आज वहाँ घूमने गए, आज गार्डन में बैठे, आज पढ़ाई कर रहे हैं, आज अच्छा नहीं हुआ तो आज टेंशन लिया, तो उससे भी ब्रेन जो है हमारा जो है कमज़ोर होता चला जाता है। तो हर हाल में आप कोशिश कीजिए कि उनको सत्संग प्राप्त हो, गुरु मंत्र प्राप्त हो, उसके बाद हर बच्चे का समाधान होगा, बच्चे का ध्यान अच्छा लगेगा, पढ़ाई अच्छी होगी और स्मृति अच्छी बनेगी, क्योंकि यही हमारे वैदिक परंपरा का सिद्धांत है, ऋषि मुनियों का सिद्धांत है। जय श्री राधे।